नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है Mrunal Patel और आज हम देखेंगे ट्वेंटी फोर्थ नवंबर बुधवार के इंडियन एक्सप्रेस में UPSC में जाने लायक चीज़ें क्या थी। Twenty fourth November means one ninety three days are left before prelims. एक तो नीति आयोग ने SDG Urban India Index निकाला, कुछ शहरों को टॉप टेन बॉटम टेन ऐसी समाचार। फिर Strategic Petr Reserve क्या है और भारत सरकार उसमें से क्यों स्टोर किया हुआ क्रूड ऑयल बाहर निकाल रही है। रशिया के साथ मिलकर हम लोग AK203 का उत्पादन करेंगे। पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल में कुछ नया एक्सप्लेन सीरीज आया। NASA का कुछ DART Mission है। फिर रानी गाइडिनलू और दूसरे फ्रीडम फाइटर्स के बारे में भी आज समाचार है। So one by one will see that. लेकिन आगे बढ़ने से पहले announcement about some free upcoming programs. ये Unacademy के फ्री क्लासेस में मेरी अलग अलग सीरीज़ चलती है। जैसे Economy के अपडेट्स पूरे साल के तो विन ट्वेंटी सीरीज़ 2020 में की, विन ट्वेंटी वन सीरीज़ 2021 में की, अगले साल मैं करूँगा विन ट्वेंटी टू। अलग से मैं एक और चीज़ करता हूँ, mains के MODEL आंसर। तो 2019 की mains एग्जाम के Paper वन, टू और थ्री के MODEL आंसर के डिटेल क्लासेस, सॉल्यूशन, स्ट्रेटेजी वो मैंने कंप्लीट की थी। उसके बाद मैंने शुरू किया 2020 mains परीक्षा के MODEL आंसर, तो जिसमें mains Paper थ्री से मैंने शुरुआत की तो Economy के 50 मार्क के प्रश्न के MODEL आंसर कंप्लीट कर दिए, एग्रीकल्चर फूड प्रोसेसिंग भी कंप्लीट कर दिया। लास्ट लेक्चर जो पिछले के पिछले मंगलवार किया था वहाँ एनवायरनमेंट डिजास्टर मैनेजमेंट कंप्लीट किया था। अब बचता है science technology internal security border management में 2020 की mains एग्जाम जो जनवरी 2021 में हुई थी, UPSC ने जो प्रश्न पूछे थे उसको हम सॉल्व करेंगे। तो वो तो मंगलवार को फ्री प्रोग्राम में रात आठ बजे आप मेरी प्रोफाइल पर जाकर थर्ड रो में जाइए, स्पेशल क्लासेस आपको मिल जाएंगे। Free unlock code is Mrunal dot O R G. खैर वहाँ पर आने से पहले इट इज़ एडवाइजेबल कि आप वो सब पढ़ के आइए तो आपको और ज़्यादा उसमें मज़ा आए, समझ आए। तो देख लेते हैं कि mains Paper थ्री ट्वेंटी ट्वेंटी में क्या प्रश्न पूछे थे UPSC ने। साइंस में पूछा था nano technology and health care, वो तो मतलब क्लीशे रटी रटाई चीज़ें छापनी थी। फिर पूछा था use of agriculture in science techno use of science technology in agriculture, वो भी सब रटी रटाई क्लास ट्वेल्व एन सी ई आर टी और इधर उधर के थोड़े Current Affairs छापने थे। तीसरा था कोरोना पेंडेमिक में टेक्नोलॉजी का कैसे उपयोग हुआ, तो वो भी न्यूज़पेपर आप फॉलो करते हो उसमें से आप अलग अलग चीज़ों को डाल सकते थे। खैर उसको कैसे हम प्रॉपर इंट्रोडक्शन बॉडी कंक्लूजन करेंगे वो उस लेक्चर में देखेंगे। देन ये सब पढ़ के आना। इंटरनल सिक्योरिटी मैंने पहले भी आपको बताया था, ये जितने भी ऑनलाइन लर्निंग वाले क्लासेस है फ्री में सबने मटेरियल अपलोड किया, कुछ भी डाउनलोड करके फिफ्टी सिक्सटी पेज का माल ख़त्म करो। वो MODEL आंसर हम देखेंगे जो प्रश्न 2020 में पूछे थे, एक की बॉर्डर एरिया मैनेजमेंट में आतंकवादी को लोकल सपोर्ट नहीं मिले उसके लिए क्या करना चाहिए। कुछ साल पहले एक ऐसा और भी प्रश्न पूछा था, ओवरग्राउंड वर्कर ओ जी डब्ल्यू का क्या मामला है। फिर पूछा ये म्यांमार बांग्लादेश पाकिस्तान की बॉर्डर पर हमको क्या प्रॉब्लम्स हैं सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से। मतलब क्लीशेड क्वेश्चन रटा रटा है ये तो सब कोचिंग के फ्री कंपाइलेशन में होता है। साइबर क्राइम के अलग अलग प्रकार उससे कैसे लड़ सकते हैं, ये भी इट इज़ एक्सपेक्टेड सिलेबस का हिसाब को पता हो। And then left wing extremism को लड़ने के लिए सरकार ने क्या किया और भविष्य में क्या करना चाहिए, ये भी रटा रटा है, मतलब क्लीशेड थिंग है, सब सिलेबस का हिस्सा है और प्रिपेयर करना होता है। खैर, तो प्रश्न तो वैसे हम कहें कि आसान थे, लेकिन उसको आंसर में असेंबल करना हो तो क्या क्या रखना चाहिए, क्या गलतियों से बचे, वो सब हम देखेंगे इन मंगलवार रात नौ बजे के वीडियो में। इसका रजिस्ट्रेशन लिंक वगैरह आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, free unlock code Mrunal dot O R G. अब मेन मुद्दे पे आते हैं कि अपना आज का न्यूज़पेपर में Current Affairs की काम की चीज़ क्या थी। पेज वन पेज वन पर संसद का शीत सत्र यानी विंटर सेशन जो होने वाला है उसमें अलग अलग 26 विधेयक बिल पेश होंगे, उसकी सब समाचार है। हम अभी नहीं पढ़ेंगे फॉर अ सिंपल रीजन, ये जो एक एक बिल प्रेजेंट होंगे तो यही लोग उसकी एक्सप्लेन सीरीज चलाएंगे, तो आराम से उस वक्त सेलिएंट फीचर देख लेंगे कि क्रिप्टो करेंसी के बिल में वो क्या बोल रहे हैं, बिटकॉइन को लीगलाइज करेंगे या बैन करेंगे, सीबीआई और एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के जो डायरेक्टर होते हैं उनकी कार्यकाल की अवधि को बढ़ाया गया, सरोगसी के बारे में बिल में कुछ सुधार करेंगे, सीनियर सिटीजन के वेलफेयर के लिए एक कानून बना था कि माँ बाप को बच्चे छोड़ दे तो वो सब उसको सजा हो, तो उसमें कुछ नए सुधार हो रहे हैं। Banking amendment bill, IBC amendment bill, क्या सेलिएंट फीचर हम खुद से नहीं सर्च करेंगे, सिंपल रीजन ये एक्सप्लेन सीरीज आएगी सबकी तो देख लेंगे। उसी तरह किसी ने कुछ बयान दिया है कि 6G Technology 2023 से लॉन्च होगी, तो 5G क्या है और 6G उससे कैसे बेहतर है। Again self PhD is not required, वो तो आएगा इधर एक्सप्लेन सीरीज में, नहीं तो ये मंथली Current Affairs के पीडीएफ आप देखते हो उसमें मिल जाएगा, तो वो चलने दो। फिर एक मुद्दा चल रहा है इंडिया Strategic Petr Reserve. वो बात ऐसी है कि क्रूड ऑयल के दाम जब गिर जाते हैं तो ओपेक समूह और रशिया, जो कि ओपेक का मेंबर नहीं लेकिन एक प्रकार का कार्टेल गैंग बना के वो लोग ये करते हैं कि सप्लाई कम कर दो, क्रूड ऑयल का सप्लाई कम कर दो ताकि उसका प्राइस बढ़ जाए, महंगा हो जाए वो। तो वो हर बार वो चलते रहता है। अब जिसके चलते आप पाएंगे 2016-17 कैसे ऑयल बैरल के प्राइस यहाँ 40 से लेके 60 तक पहुँचे। फिर हम पाए कोरोना में अचानक से वो गिर गया, उसका कारण ये कि ओपेक तो बंद करना चाहता था लेकिन रशिया ने प्रोडक्शन बंद नहीं किया था क्योंकि उनकी Economy में और कुछ एक्सपोर्ट करने लायक सामान कमी है, जिसके चलते कोरोना में लॉकडाउन के चलते डिमांड कम लेकिन सप्लाई सेम टू सेम रहे तो स्वाभाविक है ऑयल क्रूड ऑयल बैरल के प्राइस गिर जाएंगे। फिर वापस वो अब शॉर्टेज कर रहे हैं, सप्लाई कम कर रहे हैं तो प्राइस चढ़ रहे हैं। <clears throat> तो इससे लड़ने के लिए सरकार क्या करे? सरकार ने, भारत सरकार ने, साथ ही साथ USA, China, Japan, South Korea, ये सब ने सोचा है कि जब क्रूड ऑयल सस्ता था तो हमने थोड़ा स्टोर करके रखा था, जिसको हम कहते हैं Strategic Petr Reserve.
भारत ने भी बनाया, बाकी सब देश भी बना रहे हैं। सस्ता जब क्रूड ऑयल मिलता हो तो वो मतलब अंडरग्राउंड के उसमें गोडाउन में सब स्टोर करके रखते हैं और ऐसी सब शॉर्टेज के दौरान उसकी सप्लाई लोकल, जैसे दूध वाला नहीं आया तो कल रात का दूध आप फ्रिज से निकाल के बनाओ, ऐसी बात है। So that we are going to do, ऐसा एक लाइन का ये मुद्दा बन रहा है। उसके बाद पेज थ्री और फोर पर गुजरात स्टेट सर्विस एग्ज़ाम के लिए कुछ योजनाओं की चीज़ें आराम से एक्सेल फाइल में देख लेना। फिर उसके बाद जो पेजेस आएंगे फाइव सिक्स सेवन कुछ काम का नहीं, पेज एट नाइन पर सब कॉलम्स। अब कॉलम में कुछ ऐसा है, NASA का डबल एस्टेरॉयड रीडायरेक्शन टेस्ट। वो ऐसी चीज़ है कि कई वर्षों पहले एक फिल्म आई थी आर्मागेडन, जिसमें कि कुछ उल्कापिंड अपने पृथ्वी से टकराने वाला है, तो उसी पर जाके उसे क्यों कैसे ब्लास्ट कर दिया जाए, ऐसी सब ब्रूस विलिस की मूवीज थी। तो ऐसा ही कुछ यहाँ पर NASA सोच रहा है कि हम लोग टेस्ट करने के लिए एक स्पेसक्राफ्ट, ये डार्ट स्पेसक्राफ्ट, उसका एक्सीडेंट करवाएंगे एस्ट्रॉयड के साथ और उसके चलते वो एस्ट्रॉयड अपनी दिशा से भटक जाता है कि नहीं, ताकि भविष्य में अगर ऐसी कोई जोखिम आए तो हमको ब्रूस विलिस को नहीं बुलाना पड़े, हम खुद से ही उसको एडजस्ट कर सके। So that is the idea of DART mission, एक लाइन में याद रखना है। एक और कॉलम था पैली पैलिएटिव केयर, मतलब प्रशामक देखभाल। वो कहना ऐसा चाहता है कि जब ये निश्चित हो कि मरीज मर जाने वाला है, सपोज कैंसर एकदम एडवांस स्टेज में पहुंच गया है या कुछ ट्यूमर जो, तो फिर क्या करना चाहिए। कुछ बार डॉक्टर भी कहते हैं उसको अस्पताल से घर वापस आप ले जाइए, इधर रखने का कोई फ़ायदा नहीं। तो फिर बाकी की जितने उसके महीने या दिन बचे हैं ज़िंदगी के, उसमें क्या करना चाहिए, उसको दर्द कम हो ऐसी कुछ दवाइयों पे रखा जाए, ओपियम से बनने वाली या जो दवाइयाँ होती है वो उसको नारकोटिक एनाल्जेसिक कुछ दिया जाए। और दूसरा फिर उसको साइकोलॉजिकल स्पिरिचुअल गाइडेंस सांत्वना दी जाए, उसको भी और उसके परिवार को भी। तो ये सब जो चीज़ होती है उसे हम कहते हैं पैलिएटिव केयर। एक तो ये काम हो सकता है। इसमें चुनौतियाँ क्या है कि भारत में धीरे धीरे कैंसर के मामले बढ़ रहे हैं, उसके अलग अलग कारण है। ये जो सब फास्ट फूड, उसके अंदर जिस प्रकार के हानिकारक केमिकल होते हैं, पॉल्यूशन बढ़ रहा है, उसके चलते जो शरीर में सब जहरीला पानी हवा जा रही है। बट प्रॉब्लम ये है कि भारत में इस प्रकार के जो प्रोफेशनल हो, नर्स डॉक्टर जो ये कर सके, उसकी कमी है। और दे दनादन दर्द शमन के लिए अफीम आधारित दवाइयाँ, ओपियम बेस्ड मेडिसिन प्रिस्क्राइब की जाती है, तो उसको रिफॉर्म करना है। मिलता जुलता एक और मुद्दा क्या है, वो सब यूथेनेजिया, मतलब इच्छा मृत्यु, स्वैच्छिक मृत्यु, वो मुद्दा क्या था, खुद से सेट नहीं करना, ये सब पुराने Current Affairs के मंथली पीडीएफ आप देखोगे मिल जाएगा।
आगे बढ़ते हैं पेज एट नाइन पर। बाकी सब कॉलम में एक कॉलम था achievement of scheduled tribes in India, तो अलग-अलग लोगों ने क्या-क्या उत्कृष्ट काम किए हैं, जैसे मैरी कॉम, बाईचुंग भूटिया, उसकी सब लिस्ट दी है। So you can prepare that for writing in some essay and interview. उसके अलावा हिस्ट्री कल्चर में दो हमें जानने को मिले। गोविंद गुरु भील लीडर थे गुजरात राजस्थान बॉर्डर पर, और वो सब शराबबंदी और अंग्रेज़ों के अत्याचार से कैसे मुक्ति मिले उसकी आंदोलन चला रहे थे। उन्होंने भगत संप्रदाय भी स्थापित किया था। फिर हुआ ये कि ब्रिटिश फोर्सेस ने गोलीबारी में उनके और उनके अनुयायियों को मार दिया था। फिर पेज टेन, रानी गाइडिनलू, वो इसलिए समाचार में, वो थी मणिपुर से, और मणिपुर के तामेंगलोंग जिले में उनका नया म्यूजियम बन रहा है। उसके अलावा उनका फ्रीडम स्ट्रगल में क्या योगदान था वो पूरी चीज़ यहाँ पर मैंने दी है, आराम से पढ़ लेना for freedom struggle related MCQs in UPSC prelims. उसके बाद एक्सप्लेन सीरीज, उसमें चल रहा है कि data protection bill. Personal data protection मतलब आप ये जो अमेजोन से आपने कुछ शॉपिंग किया या आप कुछ ब्राउज कर रहे हैं, सपोज यू आर अमेजोन पे आप कुछ देखे कि लैपटॉप सर्च किया और फिर आप दूसरी अलग-अलग वेबसाइट पे जाए तो आपको लैपटॉप का ही एड्स दिखते रहे वगैरह। उस तरह आपका जो पर्सनल डेटा ब्राउजिंग हैबिट उसको बेचा जाता है, कमर्शियली यूज़ किया जाता है, उस सबको कंट्रोल करने के लिए कानून बन रहा है। तो उसमें दो इकाइयाँ होंगी, एक होगा डेटा प्रिंसिपल मतलब आप जिसका डेटा बना है, और सामने दूसरी इकाई होगी डेटा प्रोसेसर, वो कंपनी, संस्था, सरकार जो आपका डेटा यूज़ कर रही है। तो उन दोनों के बीच ये रिलेशंस को रेगुलेट करने के लिए क्या होगा, डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी, डेटा सुरक्षा प्राधिकरण बने। और इसमें दो टाइप के डेटा रेगुलेट होंगे। एक होगा पर्सनल डेटा। पर्सनल डेटा मतलब जो आपके नाम और सब चीज़ों के साथ जुड़ा है कि ये पर्सन ये जगह पर रहता है। और दूसरा होगा नॉन पर्सनल डेटा, जैसे कि सेंसस डेटा की मदद से कुछ जनरल स्टेटमेंट बनाया जाए कि उत्तर प्रदेश में ये वाले डिस्ट्रिक्ट में इतनी आबादी है, तो वो क्या हुआ, नॉन पर्सनल डेटा, क्योंकि उस हिसाब से दिस पर्सन दैट पर्सन नाम के हिसाब से हम नहीं देख रहे। तो large trends such as income group of a town, average age, male female population ratio वगैरह। तो इन दोनों टाइप के डेटा को, पर्सनल नॉन पर्सनल डेटा को रेगुलेट किया जाए। अब इसके लिए बिल तो काफ़ी पहले से बनाया था, फिर अभी जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी ने अपने रिकमेंडेशन दिए इसको और बेहतर कैसे करें। तो उसमें ये सब नॉन पर्सनल डेटा की बात हुई, चिल्ड्रन डेटा के लिए और नियम सख्त हो, सोशल मीडिया इंटरमीडियरीज के नियम में क्या होना चाहिए, डेटा लोकलाइजेशन मतलब भारत के लोगों का डेटा भारत के सर्वर में रहना चाहिए, वो सब। और सामने क्रिटिसिज्म क्या है, ये कानून में ऐसा है कि वैसे तो ये मान लीजिए फेसबुक, अमेजॉन सब पर सख्त नियम हो कि वो कैसे पर्सनल डेटा यूज़ कर रहे हैं वगैरह, लेकिन केंद्र सरकार चाहे तो national interest and public interest के लिए किसी संस्था को इससे एग्जेम्प्ट कर सकती है। तो मतलब जैसे एनआईए वगैरह वो कुछ डेटा निकाल रहा है, उसको यूज़ कर रहा है, ऑपोजिशन लीडर, फिर ये सिविल सोसाइटी एक्टिविस्ट, उसको परेशान करने के लिए, उनको फंसाने के लिए दुरुपयोग किया जाए, ऐसी सब चिंता। इसके अलावा और पीएचडी हम अभी करने नहीं बैठेंगे, क्योंकि ये बिल अगर जो पार्लियामेंट में जब प्रेजेंट होगा तो वापस से एक्सप्लेन सीरीज आएगी तो हम देख लेंगे। अभी क्योंकि जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी ने सजेशन दिए तो स्वाभाविक है एक दो दिन सब लोग पागल हो जाएंगे और पूरे दिन इसका एक कॉलम और चर्चा चलेगी। सो अगेन आई रिपीट, हर क्वेश्चन की क्या यूटिलिटी है उतनी लिमिट में तैयार करना चाहिए। स्पेस टेक्नोलॉजी में एक वाइट ड्वार्फ, वाइट ड्वार्फ क्या होता है? सफ़ेद बौना सितारा जिसकी फ्यूअल ईंधन समाप्त हो गया है और अब वो मर रहा है और अब वो सिकुड़ के ठंडा हो रहा है, उस चीज़ को हम कहते हैं वाइट ड्वार्फ। अब उसमें कुछ नया ऐसा वाइट ड्वार्फ स्टार पाया गया कि जो 25 सेकंड में एक रोटेशन कंप्लीट करता है और उसका कुछ टेक्निकल नाम है A B C one zero one five ऐसा कुछ। इतना बारीक भी करना नहीं है, बेसिक थियरी पता है। वाइट ड्वार्फ क्या है, burned up all the fuel and now undergoing process of shrinking and cooling down. फिर एक्सप्लेन सीरीज एक और भी है, इलेक्शन पॉपुलिज्म। उसमें अरविंद केजरीवाल ऐसा बोल रहा है कि पंजाब में मेरी सरकार बने तो मैं सभी महिलाओं को एक एक हज़ार रुपये दूंगा। अब ऐसे ही पंजाब में एक करोड़ महिला हो तो सोचो हर महीने एक एक हज़ार तो बारह हज़ार करोड़ रुपए का खर्च आए। क्रिटिक्स ये बोल रहे हैं कि पंजाब सरकार का ऑलरेडी करीब छः लाख करोड़ रुपए की उनका घाटा है, तो ये सब कैसे एडजस्ट होगा, इट विल क्रिएट प्रॉब्लम्स। और दूसरी बात कि सभी पंजाबी महिलाएं तो इतनी गरीब नहीं कि सभी के सभी को एक एक हज़ार रुपये देने पड़े, तो ये सब चुनावी लोक लुभावन है। ऐसे ही मिलती जुलती बातें सब होती है, यूनिवर्सल बेसिक इनकम, न्याय स्कीम, सेवेंटी टू थाउजेंड रुपीज़ वगैरह। तो प्रोज एंड कॉन्स आर्ग्यूमेंट आप सोच सकते हैं। फिर एक एक्सप्लेन सीरीज थी असम में क्यों हाथियों पर रेडियो कॉलर लगाए जा रहे हैं जिससे उसका जीपीएस ट्रैकिंग हो सके। तो उसमें क्या होगा, मैन एनिमल कन्फ्लिक्ट को रोकने के लिए, अच्छा हाथियों का झुंड जा रहा है तो हम कैसे करें कि वो खेत में सब कुचल के नहीं जाए, वरना किसान फिर बंदूक या पटाखे इस्तेमाल करेंगे। <clears throat> काफ़ी टाइम पहले केरला में या किसी स्टेट में पाइनएप्पल में बॉम्ब रख के हथनी को खिलाया और फिर वो हथनी मर गई, वो सब हुआ था। तो ऐसी चीज़ों से हम बच सके और शिकार जी की जो प्रवृत्तियाँ होती है उस पर नज़र रखी जा सके। अब ये तो एक लाइन का ही मुद्दा है और वो तो खुद से भी समझ सकते हैं। इसने तो एक्सप्लेन सीरीज में अच्छा हम पैदल चलते हैं और उसको ट्रैंक्विलाइजर डार्ट मारते हैं, that much is not required, move ahead.
फिर some books in news going viral, वो कोवैक्सीन के बारे में ये विशेषज्ञ ने लिखी वगैरह। डिफेंस में भारत की ट्रेडिशनल जो राइफल होती है मिलिट्री के पास, ऐसी INSAS, Indian short arm system, उसकी जगह बेहतर कोई नया राइफल खरीदा जाए। तो बीच में अमेरिका से हम लोग सिक्स सॉकर ऐसी कुछ खरीद रहे थे, फिर अब ये सोचा है कि रशिया के साथ मिलके रशिया की AK203 rifle उसका भारत में जॉइंट प्रोडक्शन हो, ऐसा करेंगे। तो ये एक लाइन का मुद्दा है। ये दोनों के बीच compare and contrast it is not important for exam कि इसमें 30 गोली होती है, इसमें 50 गोली होती है, तो वो सब अपना रूल नंबर 5 क्या है, एक था tiger, James Bond news not required, आगे बढ़ो। डिफेंस में कर्नल संतोष बाबू जिनको महावीर चक्र मिला गलवान वैली में जो, अ, 2020 में सब हुआ था, वो वहाँ पर चीन से लड़ाई और शहादत के लिए। पेज 12 पे बढ़ते हैं। भारत गौरव स्कीम, ये ऐसा है कि जो टूर ऑपरेटर होते हैं वो अपनी कोई किराए पर बस ले लें और सब अपने क्लाइंट्स टूरिस्ट को घुमाने के लिए ले जाएं। उसी तरह वो रेलवे को किराए पे ले लें और अपनी सब टूरिस्ट सर्किट चलाए कि जयपुर से आगरा तक या जो भी, तो उनको ऐसा करने दिया जाए, यानी मतलब कंपनी हो, सोसाइटी, ट्रस्ट, स्टेट गवर्नमेंट, वो ऐसा कर सके, इसलिए रेलवे की ये स्कीम जिसको हम कहेंगे भारत गौरव स्कीम। हालांकि इसकी पूरी गाइडलाइन इंडियन एक्सप्रेस में लिखी नहीं तो डिफिकल्ट टू से कि ये असल में होगा कैसे। अलग से एक और भी चीज़ चल रही है कि जहाँ पर प्राइवेट सेक्टर वाले खुद की ट्रेन चलाए, मतलब रतन टाटा खुद ट्रेन खरीद के लाए और सरकारी रेल पटरी पर चलाए, वो मुद्दा और वो तो investment model that is a separate thing. ये वाली चीज़ मुझे लगता है कि सिर्फ जैसे वो शादी ब्याह में सरकारी बस किराए पे ले जाते हैं ऐसा ये होगा। मनीष तिवारी की भी एक बुक आई है, 10 flash point in 20 years non I S exam, हालांकि वो इतने बड़े लीडर नहीं है कि हमको याद रखना पड़े। शशि थरूर की बुक आए तो नज़र होनी चाहिए। प्लेसेस इन न्यूज़ में Big Ben, again for non I S exam, वो ब्रिटिश संसद के ऊपर बड़ा सा जो घड़ी का टावर था उसको रिपेयर किया जा रहा है। फिर आया है most polluted cities of the world, Bangladesh number 1, और उसमें ढाका उसका जो कैपिटल है, मोगादिशु का कैपिटल उलन बतर, और तीसरे नंबर पर आया लाहौर, that is from Pakistan. अब वैसे मुझे ये बहुत काम का नहीं लगता, उसका कारण ये है, ये जो संस्था है वो स्विट्ज़रलैंड की कुछ आई क्यू एयर नाम की संस्था है जो इतनी शायद फेमस नहीं, जैसा U N A triple C होता है या आई पी सी सी होता है, तो ऑर्गेनाइजेशन नॉट फेमस। और दूसरा ये यहाँ पर मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी मतलब ये क्या एक प्रकार की नेगेटिव लाइट है कि उनको बदनाम करो, जलील करो। तो UPSC यूजुअली टालता है ऐसे प्रश्न पूछना कि वहाँ पर भारत तो नहीं, दूसरे भी देश जलील करो, ऐसा कोई रैंक हो उसमें कौन नीचे गिरा हुआ है। बहुत कम केस में हमको पाया जाए कि कुछ नेगेटिव प्लेसेस इन न्यूज़ पूछा गया एक बार कुछ कि कौन से फेमाइन की समस्या कौन से अफ्रीका के देश में वगैरह। So usually they don't ask it, तो इस पर और दमखम लगाने की ज़रूरत नहीं है। प्लेसेस इन न्यूज़ में विंटर ओलंपिक्स 2014 में रशिया के सोची में हुए थे और 2022 फरवरी में बीजिंग चाइना में होंगे। अमेरिका के प्रेसिडेंट शायद इसमें नहीं आएंगे कि वहाँ पर मानव अधिकार हनन हो रहा है, लेकिन रशिया के प्रेसिडेंट आ रहे हैं वगैरह। पेज 14, नीति आयोग, उसने sustainable development goals, United Nation के सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, जिसमें करीब वन सेवन सेवनटीन गोल्स हैं और वन सिक्सटी नाइन टारगेट्स हैं, और उस हिसाब से 2030 तक उसको अचीव करना है। मतलब zero hunger, zero poverty, women empowerment, protect the climate वगैरह चीज़ें जो थोड़ी बहुत होगी, ऐसे 17 गोल्स। अब वैसे तो नीति आयोग हर साल अलग-अलग राज्यों का रैंकिंग करता है कि अस्पायरेंट, परफॉर्मर, अचीवर, तो वो तो हो ही रहा था, लेकिन अब उनको और मौज आ गई कि न्यूज़ में रहने के लिए और UPSC एस्पायरेंट्स को परेशान करने के लिए एक और चीज़ निकालो, Urban इंडिया इंडेक्स। मतलब राज्य जो होते हैं ऐसा रैंकिंग अब सिटीज़ का, तो टॉप 10 अर्बन शिमला, कोयम्बटूर, चंडीगढ़, बॉटम 10 में कौन से, ये सब लिस्ट दिया है, आराम से देख लेना, थोड़ी ट्रेंड देख लेना। अदर देन दैट फिर सब कुछ याद करने जाते एक हद से अपनी ज़्यादा कैपेसिटी मेमोरी की भी नहीं होती। कुछ दिन पहले हमने क्या पढ़ा था, स्वच्छ सर्वेक्षण, तो उसमें नंबर 1 किसका आया, इंदौर का, फिर मेरे ख्याल से सूरत, विशाखापट्टनम, जो भी। तो ब-, बड़ी बड़े दो तीन चीज़ याद होनी चाहिए, सब कुछ तो करना मुश्किल है। भले प्राइवेट टेस्ट सीरीज़ में रैंक 10 पे कौन था पूछा जाए। वैसे ये न-, नीति आयोग का सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स, उसमें स्टेट्स की रैंकिंग हम पढ़ चुके हैं, वो विन 21 लेक्चर सीरीज़ और उसमें पिलर 6 में मेरे ख्याल से अक्टूबर महीने में हमने पढ़ लिया था। आगे international trade balance of payment में जीएसपी यानी जनरलाइज्ड सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस, ये क्या है? ये एक अमेरिकी प्रणाली है कि जिसमें थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज जैसे इंडिया, बांग्ला, चाइना वगैरह, बांग्लादेश तो मेरे ख्याल से लीस्ट डेवलप कंट्री में आएगा, एनीवेज, तो बाकी ऐसे डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, उधर से भी जो सामान आ रहा हो उस पर कुछ कम टैक्स लगाया जाए। समझिए लीस्ट डेवलप कंट्री एलडीसी होता है जैसे बांग्लादेश, भूटान वगैरह, उसका तो जो भी सामान एक्सपोर्ट हो सामने वाले सब देश उस पर 0% टैक्स लगाए, क्योंकि डब्ल्यूटीओ के ऐसे कुछ हैं, लीस्ट डेवलप कंट्री को duty free, quota free access मिलनी चाहिए। लेकिन उसके अलावा भी जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनको भी उनका एक्सपोर्ट प्रमोशन हो, इसलिए अमेरिका उनके चीज़ पर कम टैक्स लगाता था। ऐसा नहीं कि सभी की सभी चीज़ों पर, कुछ जैसे, अ, टेक्सटाइल, जीन्स वगैरह। भारत का नाम इसमें था, हमको टैक्स का ये फ़ायदा मिलता था, लेकिन फिर अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने इसको बंद करवा दिया था, मतलब भारत को लिस्ट से हटा दिया। उसका कारण कि भारत सरकार ने भी हार्ले डेविडसन अमेरिकी मोटरसाइकिल पर बहुत ज़्यादा टैक्स लगाया था अरुण जेटली के ज़माने में।
तो हमारा नाम हट गया। अभी उसको वापस उसमें ऐड करवाना, इसके लिए नेगोशिएशन चल रहे हैं। तो हम एक लाइन में समझ गए मामला क्या था, अभी और कॉलम इस पर पढ़ने नहीं बैठेंगे। फिर और सब एक्सप्लेन सीरीज़ की एयरटेल और वोडाफोन ने अपने जो प्रीपेड प्लान प्लान के फीस बढ़ाई है, उससे क्या असर भाई? एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू के नाम पर उनको जो सरकार को पैसा देना है, जिसमें अभी करीब कुछ साल में भी फोर इयर्स की उनको रियायत मिली है, लेकिन फिर तो देना है, तो अपने बिजनेस को वायबल करने के लिए प्लान के प्राइस बढ़ा रहे हैं। ये पूरा मुद्दा हम लोग पढ़ चुके हैं win twenty one series pillar five communication infrastructure, मेरी website Mrunal dot O R G slash download पे मिल जाएगा। तो ये था बुधवार का न्यूज़पेपर। गुरुवार और रविवार को मैं छुट्टी रखता हूँ, तो गुरुवार के न्यूज़ में जो होगा वो हम शुक्रवार एक साथ देख लेंगे। So that was the current affairs news.